हे स्टुडेंट्स वेल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल आज मैं आप लोगों के लिए बीएसी सेकेंड इयर बॉटनी का एक इंपोर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ कूल एकेंथेसी या जिसे वसाय कूल भी कहते हैं फैमली एकेंथेसी वरगी कृत इस्थिती देखेंगे सिस्टमेटिक पोजिशन बैंथम एवं भूकर के अनुसार बैंथम एवं भूकर ने एकेंथेसी फैमली को इस प्रकार से वरगी कृत किया है प्रभाग, डिविजन, फैंडरो गेम्स, वर्क, क्लास, डाइकॉर्टिलेडंस, उप वर्क, सब क्लास, गेमो पेटली, स्रेनी, सिरिस, बाइकार्पिलेटी, गर्ण, ओर्डर, परसोनेल, कूल, फैमली, एकेंथेसी अब हम देखेंगे वित्रण, डिस्टोब्यूजन, इस स्कूल के अंतरगत, मतलब इस स्कूल के अंदर 255 वंस, जैनेरा, एवं 2750 प्रजातियां, स्पेशिस, समलीत की गई है इसमें से 84 वंस एवं 514 प्रजातियां भारत वर्ष में पाई जाती हैं, मतलब भारत में ही सिर्फ 84 वंस और 514 प्रजातियां है इस स्कूल के पौधे वित्रन में सर्व व्यापी होते हैं, मतलब सभी जगा देखे जाते हैं, परन्तु उष्णकटी बंदिये एवं उपोश्णकटी बंदिये जंगलों में विसेश कर दलदलों में मिलते हैं अब देखेंगे प्रमुक वंस, इंपोर्टेंट जैनेरा, पर्स नमबर पे है एथा तोड़ा, सेकेंड नमबर पे है जस्टी सिया, थर्ड नमबर पे है बारलेरिया, फोर्थ नमबर पे है एंड्रो ग्राफिस, फिफ्थ नमबर पे है एकेंथेस, सिक्स नमबर पे है एस सबसे पहले देखेंगे प्रकृती, हैविट इस कूल के सदस्य प्राय एक वर्षिय या बहु वर्षिय साक अथवा जाड़ी के रूप में पाए जाते हैं जो एकेंथेसी कूल है उसके सदस्य एक वर्षिय मतलब जिनका जीवन काल एक वर्ष का होता है या बहु वर्षिय जिनका जीवन काल एक वर्ष से अधिक होता है साक जो सबसे छोटे वाले प्लांट होते हैं उन्हें कहा जाता है अथवा जाड़ी जाड़ी साक से थोड़े बड़े होते हैं उन्हें कहा जाता है के रूप में पाए जानते हैं एकेंथास इलिसी फोलियस एक मैंगरू दलदलिय पौधा है एस्टरकेंथा लांगी फोलिया एक जेलिय पौधा है मतलब जल में होता है ठीक है थून बर्जिया एवं मेंडो निका एक आरोही प्रजाती है जस्टिसिया एक साकिय पौधा एवं एधा टोड़ा एक समान्य जाड़ी होता है अब देखेंगे जड रूट इस कूल के पौधों में सूविक्सित मुसला जड तंत्र पाये जाता है जो एकेंथेसी कूल है, इसके पौधों में सू विक्सित मुसला जड़तंत्र पाये जाता है अब देखेंगे तना, स्टेम, तना, वाइविय, साकिय, या कास्टिय, प्रक्राय, सीधा एवं साकित होता है रूएलिया, ट्यूब रोशा में तना, भूमी गत, कंद भूमी का, कंद का मतलब होता है, जब उनकी जड़ें भूमी में जाती है, जमीन के अंदर जाती है, तो वो कंद बन जाती है जैसे कि मूली, मूली की जड़ जब जमीन पे जाती है, तो वो कंद बन जाती है थून भर्जियां में आरोही या दुर्बल, रेंगने वाले एकेंथस, इलिसी फोलियस, एवं एस्टर केंथा, लांगी फोलिया में कंटीला होता है, मतलब उनके प्लांट्स में काटा होता है, उनके तने में ठीक है? अब देखेंगे पत्ती, लीव, पत्तियां प्राय अभिमोक, ड्यूसेट, सरल, पूर्ण एवं अनुपत्री होती है, कभी कभी पत्तियां पक्छवत पालिद भी होता है, उदारण, एकेंथस, मरुद भेत, प्रजाकियों में पत्ती की फलक हार्शित होकर काटों में रुप पांत्रित हो जाता है, उदारण, बली फेरिया, सरी, बली फेरिश, अब आगे देखेंगे पूस्पी अलक्छण, फ्लावरल केरेक्टर्स, मतलब फूलों का लक्छण, ठीक है, सबसे पहले दिया है पूस्पक्रम, मतलब फूलों का क्रम, पूस्पक्रम प्रायर, व्यवस्थित होते हैं, प्रारम में ये द्वी शाखेत साइम के रूप में होते हैं, परंतु बाद में ये एक साखेत साइम में परिवर्तेत हो जाते हैं, कुछ पौधों में पूस्प, रेशीम, स्पाइक, अथ्वा पैनिकल के रूप में मिलते हैं, थून भर्जिया में पुस्प एकल कक्छस्त क्रम में लगे रहते हैं अब देखेंगे पुस्प मतलब फूल फ्लावर पुस्प पून द्वीलिंगी जयांगो मर्फिक एवं अधो जयांगी होते हैं ये सहपत्री एवं लगु सहपत्री होते हैं थून बर्जिया में ब्रेस्टी ओल बड़े होकर पुस्प के चारों और एक इनवाल्यू कर बनाते हैं एधा टोड़ा रुएलिया आदी में पुस्प के दोनों पाशर्मों पर एक बारलेरिया प्रियो निटिस में अभिमुक एवं डिक्यूसेट रूप से व्यवस्थे दो जोड़ी काटेदार ब्रेक्टी ओल पाय जाते हैं पुस्प प्राय चतूर तई या पंच तई होते हैं अब देखेंगे बाहे दल पुंच केलेक्स जो फ्लावर के सबसे बाहर वाले हिस्सा होता है उसे कहते हैं प्राहय पांच सेपल्स परंतु कभी-कभी चार भी होते हैं, जो इनके सेपल्स होते हैं, वो पांच होते हैं, कभी-कभी चार भी हो जाते हैं, थून बर्जिया में बाहय दल, अल्पविक्सित, तथा और इसपस्ट होते हैं, मतलब अल्पविक्सित मलब थोड़े से ही दिखाई ही नहीं देते हैं ठीक है तथा ये सलकों एवं सलक पत्रिकाओं के द्वारा सुरक्षित रहते हैं सलक के द्वारा ये फिर सलक पत्तियों के द्वारा ये क्या रहते हैं सुरक्षित रहते हैं बाहे दल विन्यास प्राया कोर इस परशी होता है बाहे दल प्राया मतलब जो एकेंथेसी फूल के जो फ्लावर हैं उनकी दलों की संख्या प्रायब 5 होती है कभी कभी चार भी होती है दल युक्त दर्य होते हैं दल प्रायब 2 औस यह होते हैं दल का उपरी ओस्ट उर्द्व तथा दो दलों से मिलकर बना होता है जबकि निचला ओस्ट तीन दल से मिलकर बना होता है ओस्ठों की आंतरिक सता पर रोम पाय जाते हैं रोम बाल जो छोटे-छोटे बाल होते हैं उन्हें कहते हैं ये रोम दल नलीका के मुख तक फैले रहते हैं कुछ पौधों में उपरी ओस्ठ अनुपस्थित मतलब नहीं होता है उदारण एकैंथस कुछ पौधों जैसे थून बर्जिया रुएलिया आदी में दल पूंच पांच समान पालियों में बटा रहता है कोरोला का विन्यास प्राया कोर्चादी प्रकार का होता है अब देखेंगे अगला पुमंग पूंग केसरों की संख्या विबिन वन्सों में दो से पांच तक होती है जस्टीसिया में पूंग केसरों की संख्या दो होती है पूंग केसर दल लगन होते हैं पूंग केसर नर जनननं को कहते हैं ठीक है पैंस्टी मोनोकेंथरस में पांच पूंग केसर होते हैं जो की उड़वर होते हैं पूंग केसरों की संख्या चार होने पर ये द्विदि पाँच्वा पुनकेसर बंध्य होता है तथा स्टैमिटर प्रदर्शित करता है पुनकेसर के पुतन्तु कोरोला ट्यूब में उपर की ओर स्वतंतर रहते हैं मतलग किसी से जुड़े नहीं होतें श्वतंतर होते हैं जिसके कारण परा कोज कोरोला ट्यूब के मुख पर आ जाते हैं थून बर्जिया के पुतन्तू अत्यन छोटे होते हैं जो थून बर्जिया हैं उनके पुतन्तू बहुत ही जादे छोटे होते हैं तथा ये कोरोला ट्यूब के अंदर इस्थित रहते हैं जो थून बर्जिया के पुतंतु है वो कोरोला ट्यूब के अंदर इस्थितर रहते हैं मतलब, वही रहते हैं ठीक है पराग कोस्ट दूई कोस्टिय या एक पोस्टिय हो सकते हैं पराग कोस्ट अंतरमुकी होते हैं तथा लंवत दरार के द्वारा फटते हैं अब देखेंगे जायांग, जायांग द्वी अंडपी, युक्ता अंडपी एवां उत्तरवर्ती अंडा से युक्त होते हैं अंडा से द्वी कोस्ट यह होता है, प्रते कोस्ट में दो-दो अथ्वा अधिक एनाट्रोपस बिजांट होते हैं बिजान न्यास अक्षिय प्रकार का होता है अंडा से लंबा होता है तथा यह मधु इस्तरावक डिस्क के उपर इस्थित होता है वर्तिका पतली एवं लंबी होती है जिसके अग्रभाग पर अग्रभाग का मतलब होता है आगे वाले भाग पर दो विभिन आकार की वर्तिका अग्रभ पाई जाती है अब देखेंगे फल, fruits फल प्रायर कैपशूल या ड्रूप होता है जो एकेंथेसी कूल का प्लांट होता है उसके फल प्रायर कैपशूल या ड्रूप होते हैं बीच सेट्स बीच प्रायर भून पोशी होते हैं अब देखेंगे एकेंथेसी कूल के पौधों का आर्थिक मत्व, economic importance of plants of एकेंथेसी family फर्स नमबर पे है अडूशा, एधा टोड़ा, वैसिका, इसकी पत्तियों से वशाका नामक औसधी प्राप्त होती है मतलब वशाका नामकी दवाई प्राप्त होती है जिसका उप्योग खासी के उपचार में expectorant की भाती किया जाता है सेकेंड नमबर पे है केस रहा, बारलेरिया, प्रियो नीटिस इसकी पत्तियों का रस खासी एवं bronchitis के उपचार में काम आता है थर्ड नमबर पे है ताल मखाना, एस्टर कैंथा लांगी फोलिया इसके बीजों का उप्योग सुजाक के उपचार में किया जाता है पत्तियों, जडों एवं बीजों का उप्योग पीलिया एवं गठिया जैसे रोगों के उपचार में किया जाता है ये तो हम देखे और सध्य गुंड अब देखेंगे सजावटी पौधे केसरेया, नीला कुसूम, रुएलिया, क्यूब रोशा, आदी ये जो है, ये क्या है सजावटी पौधे हैं, जो कि डेकोरेशन के लिए यूज किये जाते हैं, इन्हें उद्यानों एवं घरों में लगाये जाते हैं हमारा टॉपिक यहीं खत्म हुआ, अगर आपको हमारे चैनल से हैल्प मिलती हो, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करकर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, ठाइंक यू